नमस्कार, मैंना मैं सुधिर सरनवाल, विसफोटक न्यूज में आप से भी का स्वागत है, विसफोटक न्यूज को लाइक करें, सब्स्राइब करें, शेर करें और कमेंट करें नमस्कार, विसफोटक न्यूज में आपका स्वागत है, और मैं हूँ आपके साथ मेखा वर्मापुलेटन का रुख करते हैं कुछ बड़ी ख़परों के साथ प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने आच केरल के गुरू वायू रप्पन मंदिर में पूझा अर्चना थी, और साथ ही मोदी का तुलादान भी करवाए गया उन्होंने भाजपा कारे करता हूँ कि अभिनव सभा को समोधित के टोई कहा, हम लोगसोबा चुनाव में सिफ राजनीती करे मैदान में नहीं थे बलकि जन सेवा हमारा लक्ष है, भले ही यह हमारा खाता ना खुला हूँ, लेकिन जनता का अभार जतानी के लिए मैं यहां आया हूँ, यह हमारी सोच और संसकार है योगी सर्गान ने 27 IPS अफसरों के तबादे कर दिये हैं, साथी STF को भी चार भागों में विभाजित कर दिया गया है तबादरा सूची में कई वरिष्ट अधिकारियों के नाम शामिल है, हाली में आंधर प्रुदेश में भी अधिकारियों की तैनाती में बड़े फेर बदल किये गए थे उतरप्रुदेश के अलिगड में 26 साल की बच्ची की हत्या के बाद पूरे देश में आख्रोश की लहर है बताय जारा है वारदात को अंजाम देने वारे तीसरे आरोपी मेंधी हसन को पुलिस ने गरफतार कर लिया है आरोपी से हत्या के मामले में पूछताश हो रही है मेंधी असन से पहले बच्ची के पिता की शिकायत पर इस मामले में जाहिद और असलम को गरफतार कर जेल भेजा जा चुका है पूर्व केंदरी अमंपरी असलम शेर खान ने दो सालों के लिए कॉंग्रे सध्यक्ष बनने का प्रस्ताब जाहिर किया है असलम का कहना है कि जब राहुल गांधी ने कॉंग्रे सध्यक्ष पद को छोड़ने की बात कही थी तब मैंने एक पत्रों लिखा था और कहा था कि नेहरु गांधी परिवार से बाहर के किसी शक्स को यह जिम्मेदारी देनी चाहिए पत्रों मैंने कहा था कि अगर राहुल इस पद पर बने रहना चाहते हैं तो वो अच्छे से इसे कर सकते हैं लेकिन अगर वो नहीं रहना चाहते तो मैं इस पदी की जिम्मेदारी दो साल के लिए लेना चाहूंगा देश भर में भीशुन गर्मी थमने का नाम नहीं ले रही है दिली NCR सहित कई राज्यों हैं जिन में गर्मी का कहर तूट पड़ा है भोपाल में गर्मी इस कदर बढ़ गई है कि पिछले 44 साल का रिकॉर्ड टूट गया है आज भोपाल में पारा 45.99 डिगरी पर पहुँच गया जो सामानने से 7 डिगरी त्याबा है इसके साथ ही भोपाल में गर्मी का 44 साल का रिकॉर्ड भी टूट गया भारती स्टेट बैंक ने जुलाई महिने से अपने आवासरिंकी ब्याज़दरों को रैपोदर से जोडने की भोषन खींड है बैंक ने एक बयान जारी कर जहा हमें एक जुलाई से रैपोदर से जुड़े आवासरिंकी पेशवश करेंगे बैंक अपने अल्पकालिक कर्ज और बड़ी जमाराशी की ब्यास दरों को रेपोदर से पहले ही जोड़ चुका है रेपोदर रिजर्ब बैंक टैकरता है इस दर पर केंडरे बैंक वाने जिब बैंक को एक दिन के लिए नक्ति उधार देता है महेंदर सिंग धोनी के दस्तानों पर भारतिय सेना के बलिदान बैज को लेकर ICC की आपति पर सोशल मीडिया में भी जम कर बहस हो दे है ज्यादा तर भारतियों ने महेंदर सिंग का समर्थन करते हुए ICC की अलोचना की है पत्रकार आदित राजकॉल ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है महेंदर सिंग धोनी के बलिदान बैज पर ICC का रोग बचकाना है ये फैशन के लिए नहीं किया जाता बल्कि इसका एक महत्त है ICC ने भारती सेना का ही नहीं बल्कि पूरे देश का प्मान किया है कल भारती क्रिकेट टीम आस्ट्रेलिया के खिलाफ मैदान में उत्रेगी इस मैच में लोगसभा चुनाप में बड़ी जीत दर्ज करने वाले जानसद और पूर्म क्रिकेट और गौतम गंभीर कमेंटरी करते नजर आ सकते हैं गौतम ने ट्वीटर के जरीयस की जानकारी दी है कि वो कुछ दिनों के लिए मुंबाई कमेंटरी के लिए जाएंगे और वर्ल्ड कप में स्टार स्पोर्ट्स इंडिया पर कमेंटरी करते दिखेंगे पाकिस्तान की प्रधान मंत्री इम्रान खान ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को एक बार फिर से चिठी लिखी है उनका क्याना है कि उन्होंने ये खत दोनों देशों के बीच संबंधों में सुधार की उमीद को लेकर लिखा है इम्रान ने पियम मोदी से साउथ एशिया और पडोसी देशों में शान्ती के लिए मिलकर काम करने की चोज़ताई है पेट्रोल और डीजल के मोर्चे पर आम लोगों को मिलने वाली राहत का सिलसला अभी भी जारी है आज पेट्रोल की कीमत में 22 से 24 पैसे की कटोथी हुई तो ही डीजल में 25 से 27 पैसे की कमी दर्ज की गई बीते 10 दिनों में 9 वी बार आसा हुआ है जब पेट्रोल और डीजल के दाम कम हुए है आज महराश्र बोड के दसवी के परिक्षा परिणाम घोशित हुए हैं पास स्टूडन की संख्या 77 दशम लव एक शून ने बताई जा रही है 20 स्टूडन्स ऐसे हैं जिनके 100 फीसिदी माक्स आए हैं तो वही 25,941 स्टूडन के 90 फीसिदी माक्स आए हैं अमेरिका के राश्पती डोनाल ट्रॉम का कहना है कि हम जो पैसा खर्च कर रहे हैं उसके लिए नासा को चंदरमा पर जाने के बारे में बात नहीं करनी चाहिए कुमोने का हमने 50 साल पहले ऐसा किया था ट्रॉम का कहना है कि उसे रक्षया और विज्ञान सहित बहुत बड़ी चीज़ों पर थ्यान केंदरत करना चाहिए ट्रॉम की इस खोशना ने कई अंत्रिक्ष प्रेमियों को चौका दिया है प्रेंका चोप्रा और निक जोनस की शादी के बाद जो जोनस और गेम ओफ थ्रोंस की स्टार सोफी टरनर की शादी की अटकले लगनी शुरू हो गी थी आपको बता दे की सोफी और जो ने सीक्रिट मारेज करके सब को चौका दिया था और अब ये कपल अगले महीने एक बार फिस शादी रचाने जा रहा है अभिनेतर रिशी कपूर पिछले कई महीनों से बड़ी परिशानी से जूच रहे थे फिशले साल 2018 में रिशी अपने पत्नी नीतु कपूर के साथ इलाज के लिए न्यू यॉप चुड़े गए थी आपको बता दे रिशी को कैंसर था वो अपने इलाज के लिए न्यू यॉप में थे लेकिन अब उनकी सेहत काफी अच्छी हो गई है और शायद इस साल सितंबर में वो भारत वापिस आ सकते हैं उस फोर्च अप न्यूज में फिलाल इतना ही नमस्कार झाल